Hello friends, good evening, this is Manish Sharma from Make My Stock. Video start करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पे डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि हमारा डिस्क्लेमर है जो हमने ऑलरेडी अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया हुआ है कि ये जो आ, हमारा चैनल है मेक माई स्टॉक, ये सिर्फ लर्निंग पर्पस के लिए और यहाँ पर मैं अपना व्यू शेयर करता हूँ। इससे अगर आप कोई ट्रेड लेते हो तो उसमें प्रॉफिट एंड लॉस का कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे और हमारे चैनल की नहीं होगी। फिर आगे चलते हैं, डिस्कस करते हैं आज के मार्केट व्यू के बारे में और कुछ डेटा पॉइंट्स के बारे में। बट उसके पहले आप से रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन क्लिक कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइमली टाइमली मिल जाए। और अगर आप हमारा वीडियो वॉच करते हैं तो इसको पूरा वॉच करें, स्किप करके वॉच ना करें, क्योंकि मैं जो डेटा देखता हूँ अपने चैनल पे, जो मुझे डेटा विजिबल होता है उससे मुझे क्लियरली पता चलता है कि अगर पाँच मिनट का वीडियो है तो सिर्फ टू टू थ्री मिनट्स का ही वॉच व्यू होता है। तो इसको पूरा देखिए विदाउट स्किप किए हुए, तो आपको हमारा व्यू और उसके लॉजिक के बारे में अच्छे से समझ आएगा। चलिए हम चलते हैं आज के मार्केट मूव पे डिस्कस करते हैं। आज आज मार्केट में गैप अप ओपनिंग हुआ, ऑलमोस्ट 13,600 के अराउंड ओपनिंग हुआ और उसके बाद कंटिन्यूसली सेलिंग आया मार्केट में और टॉप से ऑलमोस्ट 120 130 पॉइंट्स का सेलिंग हुआ है। बट लास्ट के फ्यू आवर्स में अगेन 100 पॉइंट्स का रिकवरी हुआ है। तो मार्केट में ऊपर के लेवल में सेलिंग हुआ है और नीचे से बाय बैक भी हुआ है, थोड़ा रिकवरी हुआ है। जब हम इसके इंटरेस्टिंग डेटा पॉइंट्स को अगर हम देखते हैं तो आज का जो डेटा है ये एक्चुअली थर्टी एलेवेंथ दिसंबर फ्राइडे का डेटा है। ये क्लाइंट का डेटा अगर आप देखते हो index फ्यूचर में तो one lakh forty four thousand short position, one lakh forty four thousand short position है फ्राइडे के क्लोजिंग सेशन के हिसाब से, और लॉन्ग पोजीशन है one lakh twenty two thousand. जबकि आज आज का डेटा अगर हम देखते हैं, ये डेटा हमने एनएसई के वेबसाइट से डाउनलोड किया है जो कि daily after market hours upload होता है। तो आज के डेटा के हिसाब से क्लाइंट्स के लॉन्ग पोजीशन one lakh twenty two thousand जो कि ऑलमोस्ट सेम है फ्राइडे के क्लोजिंग के हिसाब से, लॉन्ग पोजीशन में कोई चेंज नहीं हुआ है। जबकि इसके शॉर्ट पोजीशन index में one lakh thirty seven thousand eight hundred के करीब है। Means almost six thousand contracts offload किए हैं शॉर्ट पोजीशन में क्लाइंट ने। और इसके अगेंस्ट अगर हम एफ आई आईज के डेटा देखते हैं तो एफ आई आईज का जो पोजीशन है फ्राइडे को नाइन्टी सिक्स थाउजेंड लॉन्ग पोजीशन में था और twenty nine thousand short position था। जबकि आज हम देखते हैं तो ninety three thousand almost ninety four thousand long position है। मीन्स लॉन्ग पोजीशन में थोड़ा सा रिडक्शन हुआ है और शॉर्ट पोजीशन में अगेन शॉर्ट पोजीशन थर्टी सिक्स thousand थर्टी सिक्स थाउज़ेंड के करीब है, जो कि almost six thousand contract add हुआ है शॉर्ट पोजीशन। तो बेसिकली आज जो फॉल हुआ है उस फॉल में स्मार्ट प्लेयर्स ने शॉर्ट पोजीशन ऐड किया है, जबकि रिटेलर्स ने अपने शॉर्ट पोजीशन को कवर किया है। मीन्स बेसिकली यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन क्लियरली विजिबल हो रहा है चार्ट पे और डेटा के हिसाब से कि जो भी स्मॉल प्लेयर्स है, रिटेलर्स है, वो अपने शॉर्ट पोजीशंस को कवर कर रहे हैं और जो बड़े प्लेयर है, एफ आई आईज है, वो अपने शॉर्ट पोजीशंस उस वो अपने पोर्टफोलियो में शॉर्ट पोजीशंस को इंडेक्स में ऐड कर रहे हैं। इसके अलावा हमने ऑप्शंस के डेटा भी देखे हैं जिसमें कॉल ऑप्शंस का एडिशन हुआ है, रिटेलर के रिटेलर्स ने कॉल पोजीशन को ऐड किया है, जबकि एफ आई आईज ने कॉल पोजीशन रिड्यूस किया है और ऑप्शंस में पुट पोजीशन में एफ आई आई ने पोजीशन ऐड किया है। अगर स्टॉक फ्यूचर देखें तो स्टॉक फ्यूचर में भी एफ आई आई ने पोजीशंस थोड़े बहुत हल्के किए हैं, जबकि रिटेलर्स ने अपने स्टॉक फ्यूचर के पोजीशंस को लॉन्ग साइड में इंक्रीज किया है। तो ओवरऑल डिस्ट्रीब्यूशन क्लियरली विजिबल हो रहा है। ये, ये ऑलमोस्ट डिस्ट्रीब्यूशन जब मार्केट वन साइडेड मूव होता है तो टॉप लेवल पे इस टाइप का डिस्ट्रीब्यूशन दिख, दिखने को मिलता है और क्लियरली ये इंडिकेशन है कि any moment market U turn ले सकता है। और जो हमारा पहले का व्यू था, जो हमने पहले की वीडियो में मेंशन किया था कि जो हमारा यहाँ से जो टारगेट है वो 12,700 का टारगेट है विद इन दिसंबर और maybe by next month within one month 12,200 का हमारा सेकेंड टारगेट है। सो, अभी हमारा पोजीशन शॉर्ट में है और हम शॉर्ट पोजीशन को कैरी कर रहे हैं, जो कि positionally may be up to thirty first December month end और मिड जून तक, मिड जैन तक हम अपने शॉर्ट पोजीशन को होल्ड करने वाले हैं for target 12,700 and 12,200। ठीक है, तो ये मेरा व्यू है। आप अपने एंड से एनालिसिस करके आप अपना ट्रेड पोजीशन बना सकते हैं। अभी कोई हमारे एंड से कोई स्टॉक्स में कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अभी मैं स्टॉक्स पे कोई ट्रैक नहीं कर रहा हूँ, नहीं मैं कोई रिकमेंडेशन शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मार्केट का जो कंडीशन है 38 का पी है, ये आ, अच्छा रिस्क रिवार्ड रेशियो नहीं है यहाँ पे कोई भी स्टॉक में एंट्री करने के लिए। सो जब तक मार्केट में कोई डिप नहीं आता, मैं स्टॉक का कोई रिकमेंडेशन अभी मैं शेयर नहीं करूँगा। अभी मेरे पास और हमारे साथ जो भी ट्रेड करते हैं उनके उनके पास सिर्फ शॉर्ट पोजीशन इंडेक्स में है, जो कि पोजिशनल व्यू से हमने कैरी किया है। ठीक है, thank you everyone, happy trading, bye.